देश में इन दिनों दो मुद्दे सबसे चरम पर है। पहला uttar pradesh विधानसभा चुनाव और दूसरा महंगाई। महंगाई इसलिए क्योंकि लगातार पिछले कई महीनों से पेट्रोल और डीजल के दामों में इजाफा होता जा रहा था। ऐसे में लगातार विपक्ष बीजेपी सरकार पर हमलावर था, लेकिन अब केंद्र सरकार ने बहुत बड़ी राहत दी है। दो दिन पहले ही यानी कि छोटी दिवाली के मौके पर केंद्र सरकार की तरफ से पेट्रोल और डीजल पर लगने वाली एक्साइज ड्यूटी पर कटौती की थी, जिससे अलग-अलग राज्यों में पेट्रोल की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई है। केंद्र सरकार ने पिछले दिनों पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों से राहत देते हुए पांच और दस रुपए की एक्साइज ड्यूटी पर कटौती की। इसके बाद फिर से राहत जारी है। तेल कंपनियों ने शुक्रवार यानी कि आज पेट्रोल डीजल के दामों में कोई बढ़ोतरी नहीं की है। दिल्ली में पेट्रोल की कीमत एक सौ तीन दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर है और डीजल के दाम छियासी दशमलव छह सात रुपए प्रति लीटर ही हैं। गुरुवार की तुलना में ईंधन की कीमतों में कोई बदलाव नहीं हुआ है। पेट्रोल और डीजल के दामों में इस साल काफी अधिक उछाल देखने को मिला है। दिवाली से पहले लगातार सात दिनों तक ईंधन के दामों में बढ़ोतरी हुई। हालांकि उसके बाद केंद्र और राज्य सरकारों ने जनता को राहत प्रदान करते हुए एक्साइज ड्यूटी और वैट में कटौती कर दी, जिसके पास सियासी पारा बढ़ना लाजमी था। कांग्रेस फिर भी केंद्र सरकार पर हमलावर होती हुई नजर आ रही थी, लेकिन अब बीजेपी सरकार भी कांग्रेस को आड़े हाथों ले रही है। Petroleum company Indian Oil Corporation के अनुसार मुंबई में पेट्रोल के दाम में भी कोई बदलाव नहीं हुए। बता दें कि छोटी दिवाली के मौके पर केंद्र सरकार ने अहम कदम उठाते हुए पेट्रोल डीजल पर लगने वाली एक्साइज ड्यूटी पांच और दस रुपए कम कर दी थी। इसके बाद बीजेपी शासित प्रदेशों में वैट करना शुरू कर दिया था। जिन राज्यों ने पेट्रोल डीजल से वैट को घटाया था उसमें यूपी, बिहार, गोवा, मणिपुर, सिक्किम, Uttarakhand, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा जैसे राज्य शामिल हैं। इसके साथ ही बीजेपी के कई नेताओं ने विपक्षी दल वाले राज्यों में भी वैट कम करने की मांग की है। तो आम आदमी के लिए ये जानना जरूरी है कि आखिर आपके शहर के पेट्रोल और डीजल के क्या दाम हैं। तो आपके लिए हम लेकर आए हैं डीजल और पेट्रोल के दाम महानगरों में किस तरह हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं। दिल्ली की अगर बात करें तो दिल्ली में छियासी दशमलव छह सात रुपए प्रति लीटर डीजल की कीमत है। वहीं अगर पेट्रोल की हम बात करें तो पेट्रोल एक सौ तीन दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर बिक रहा है। पहले के मुकाबले थोड़ी राहत जरूर है। वहीं अगर मैं मुंबई की बात करूं तो मुंबई में चौरानवे दशमलव एक चार रुपए प्रति लीटर डीजल बिक रहा है। इसके अलावा अगर पेट्रोल की कीमत की बात की जाए तो पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव नौ आठ रुपए प्रति लीटर बिक रहा है। इसके अलावा अगर कोलकाता की हम बात करें तो कोलकाता में नवासी दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर डीजल की कीमत है। वहीं अगर पेट्रोल की हम बात करें तो पेट्रोल में एक सौ चार रुपए रुपए प्रति लीटर जो है वो पेट्रोल की कीमत में देखे जा सकते हैं। वहीं अगर चेन्नई की हम बात करें तो चेन्नई में इक्यानवे दशमलव चार तीन रुपए प्रति लीटर डीजल की कीमत। पेट्रोल की अगर बात की जाए तो पेट्रोल एक सौ एक दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर बिक रहा है। तो ये महानगरों का आंकड़ा है। अगर आप अपने शहर के बारे में भी जानना चाहते हैं तो हम आपको वो भी बता सकते हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, ओडिशा, जम्मू कश्मीर और लद्दाख में पेट्रोल का भाव सौ रुपए पार कर चुका है। मुंबई में पेट्रोल की कीमत सबसे ज्यादा है। यानी कि अगर बात इन महानगरों की की जाए, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे वो चेन्नई हो, कोलकाता हो या फिर मुंबई हो, मुंबई में सबसे ज्यादा पेट्रोल की कीमत इस वक्त देखी जा रही है। जो बीजेपी शासित राज्य हैं वहां पर जो वैट है उसे घटाया गया है, आम आदमी को राहत दी गई है। तो ऐसे में अब बीजेपी कांग्रेस पर निशाना साध रही है कि कांग्रेस को भी अपने राज्यों में वैट को घटाना चाहिए ताकि आम आदमी को राहत मिल सके। तो ये कहा जा सकता है कि बीते कई दिनों से पेट्रोल और डीजल की कीमतों में जो इजाफा हो रहा था, अब केंद्र सरकार ने इसमें कहीं ना कहीं राहत दी है और राज्य में भी राहत मिलती हुई नजर आ रही है। लेकिन एक और मुद्दा जो है वो अब गर्मा गया है। इस मुद्दे को भुनाने की पुरजोर कोशिश सत्ता पक्ष और विपक्ष करते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसे ही अपडेट जानने के लिए आप बने रहिए News World India के साथ।